बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, इस लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं कि K-means clustering क्या होती है और क्लस्टरिंग में K-means ने क्यों इतनी मकबूलियत पकड़ी है, वजह क्या है, ठीक है। और बड़े छोटे छोटे पॉइंट्स है, बड़ी तसल्ली के साथ हम देखने वाले हैं, कोई हमारे पीछे नहीं लगा है, and then we will actually understand everything in a way कि आपको समझ आ जाए, ठीक है। K-means पहले हम देखेंगे, फिर हम K-means प्लस प्लस देखेंगे। दोनों में बड़ा ज़मीन आसमान का तो फ़र्क नहीं है, लेकिन इतना फ़र्क है कि ज़मीन और एटमॉस्फेयर का कर सकते हैं हम, आसमान बहुत ऊपर चला जाता है। So there there is a difference, लेकिन दोनों मिलके हमें बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन देते हैं। अब K-means, जब कभी भी के आता है इसका मतलब एल्गोरिथम के अंदर कोई एक नंबर है और वो कुछ शो कर रहा है। वो क्या शो कर रहा है, कुछ क्या है उसके अंदर, वो सब हम देखेंगे। लेकिन उससे पहले K-means clustering, के एक नंबर को शो करती है, नंबर कौन सा है वो उसके बारे में डिस्कस करते हैं, और मीन्स जो शो करता है वो आपके मीन को शो करता है। मीन क्या है? एवरेज, औसत, ठीक है। ये तो आपको पता है दो तीन चीजें। क्लस्टरिंग में अगर K-means आए तो हमारे दिमाग में एक मोटा मोटा एक ख्याल आता है कि यार यहाँ पे ना क्लस्टर्स बन रहे हैं, क्लस्टरिंग में तो क्लस्टर्स बनते हैं ना, समथिंग लाइक दिस, और उनके क्लस्टर में मीन का कोई चक्कर है, एवरेज का, ठीक है। और के क्या है उसके अंदर, वी विल सी दैट कि K-means clustering ही क्यों इसे कहा जाता है और एवरेज क्या रोल प्ले करती है इसके अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले तो क्लस्टरिंग देखते हैं, फिर उसके साथ हम इस टॉपिक को लिंक करने की कोशिश करते हैं। Again this is a kind of unsupervised machine learning, unsupervised machine learning algorithm है, यानी कि इसके अंदर आपके पास ओनली फीचर्स होंगे, you have only X not labels. आपके पास सुपरवाइज काम नहीं है, लेबल नहीं होंगे आपके पास, ठीक है। इतनी बात आपको मैं बार बार इस वजह से बताता हूं कि आपके माइंड में ना बैठ जाए एक दफा, ठीक है। अब इसमें आप क्लासीफाई करते हैं आइटम्स को, यानी कि डेटा पॉइंट्स को, classify data points into groups based on their similarities. चीजों को डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर देना, ठीक है। के जो है इसके अंदर, ये तो वही काम हो गया ना, क्लस्टरिंग वाली एग्जांपल ही होगी ना ऊपर वाली। तो इसमें क्या नया है, के डिपिक्ट्स और shows the number of clusters.
ठीक है, टू बी क्रिएटेड, या जितने भी नंबर ऑफ क्लस्टर्स आपने बनाने हैं, तो मैं यहाँ पे टू बी क्रिएटेड भी लिख देता हूँ। इसका मतलब है कि अगर आपको डेटा का नहीं पता तो आप क्लस्टर्स बना के उनको डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन अगर ओरिजिनली डेटा की तीन क्लासेस बन रही हैं और हम वो डेटा का लेबल शो ही नहीं कर रहे ना, मतलब हमें पता है कि तीन क्लासेस बनती हैं लेकिन हम उस लेबल को शो नहीं कर रहे, फॉर एग्जांपल आयरस के सेट में, तो हाउ कैन वी नो कि कितने क्लस्टर हमें बनाने हैं? हो सकता है हम दस सेलेक्ट करके बैठ जाएं लेकिन हमें पता ही ना हो कि बेस्ट क्लस्टर कितने हैं, ठीक है। सो दैट्स अ पॉइंट जो हमें नोट करना पड़ता है और कैलकुलेट करना पड़ता है। सो, यही हमारा क्वेश्चन है अभी आज के लिए आपके लिए, how many clusters should we have, कितने हमें क्लस्टर्स इसमें नंबर देना चाहिए, क्योंकि ये वाहिद पैरामीटर है जो आपने बताना होता है, ये यूजर इनपुट होती है, ठीक है, बाय द यूजर। और अगर यूजर punjabi च कहते हैं कि बेहदायत है, मतलब ये है कि यूजर को अगर अकल नहीं है कि यार क्लासेस उठा के बीस से पचास नहीं बनाई जाती होती, क्लासेस या तो बाइनरी होती हैं जीरो या वन, या मल्टी क्लास बहुत ज्यादा छलांग मारो तो आठ नौ दस इतनी हो जाती हैं, ठीक है, और भी बहुत ज्यादा मिलियंस बिलियंस का डेटा तो बीस हो जाएंगे आपकी। तो इसका मतलब क्या है कि usually it comes around one to twenty usually, ठीक है, क्लस्टर्स। लेकिन अब वन टू ट्वेंटी में से कैसे सिलेक्ट करना वो विल सी। तो इसका मतलब मैंने जानबूझ के एक लफ्ज punjabi का यहाँ पे यूज किया, which is kind of you know out of the respect, लेकिन समझाने की खातिर कि शायद आपको अब समझ आ जाए कि कभी भी उठा के डेढ़ सौ क्लस्टर नहीं लिख देना, बेवकूफी होगी। टोटल वैल्यूज आपकी सौ हैं, आप कह रहे हैं उनको डेढ़ सौ क्लस्टर में डिवाइड करो, इज इट पॉसिबल? नहीं ना पॉसिबल। वो चावलों वाली मिसाल याद आती है आपको दोबारा से कि कल्ला कल्ला चावल होना चाहिए। वो एक बंदा था ना, मैं दोबारा से दे देता हूँ, एक बंदा था, वो नाई को कहता है कि यार मेरी बेटी की बारात आ रही है, ऐसे चावल पकाने हैं कि चावल अकेला अकेला नजर आए। वो नाई आगे से होशियार है, कहता फिर उतनी देगें ले आओ। तो आपने उतनी देगें नहीं लानी जितने चावल हैं, मतलब ये कि जितनी रोज है ना उतने क्लस्टर नहीं बनाने होते। क्लस्टर का मतलब क्या है कि एक ग्रुप में पांच से दस या बीस या पच्चीस आइटम्स आए, तो अगर सौ टोटल पॉइंट है, आप ये नहीं करेंगे कि सौ ही क्लस्टर बना दें, आप बनाएंगे दस या बारह या पांच या आठ, इट डिपेंड्स, ठीक है, वो नंबर हम अचीव करेंगे। समझ आ गई के की वैल्यू हमने कैसे असाइन करनी है। अब इसमें क्या होता है, के की समझ आ गई आपको। अब मीन्स की बात करते हैं।
मीन्स होता है किसी भी क्लस्टर का एक पॉइंट जिसमें उसकी एवरेज छुपी होती है, एक डेटा का पॉइंट जहां पे एवरेज छुपी होती है। फॉर एग्जांपल ये क्लस्टर सारे बन रहे हैं, एक ये बना, एक ये बना, एक ये बना, मैंने तीन क्लस्टर्स बना दिए। एक फॉरेन पॉइंट यहां पे आया, यहां पे आया, यहां पे आया। ये व्हाइट वाले पॉइंट किस क्लस्टर में जाएंगे? कौन सी चीजें हमें माइंडसेट में रखनी है कि इस इस साइड पे जाना चाहिए ये point, and how the newest point is defined into one of the groups. बहुत इजी इसका आंसर है अगर आप समझें तो। मैंने मीन की बात की, मीन और सेंट्रॉइड, यानी कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट पता है आपको? पता है ना? स्पेस और जमीन में क्या फर्क है? जब हम जमीन के सेंटर ऑफ ग्रेविटी के अहाते में होते हैं, हम जमीन की तरफ खींचते हैं, लेकिन एक पॉइंट आता है हम हम ग्रेविटी वहां पे खत्म हो जाती है, ठीक है। तो आप अगर ये समझें कि दो सियारों के दरमियान एक पॉइंट अटका हुआ है, इसका मतलब जहां पे सेंटर ऑफ ग्रेविटी ज्यादा होगी उस साइड पे वो पॉइंट खींचा चला जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अब अगर सेंटर में बिल्कुल पॉइंट है और परफेक्टली बैलेंस है तो भी एल्गोरिथम इसको डिवाइड करता है बेस्ड ऑन द इनर्शिया। वो इनर्शिया क्या होता है कि ठीक है इसकी ग्रेविटी इतनी बन रही है, इसकी ग्रेविटी इतनी बन रही है, now we will look into the distance between them. समझ आ गई बात की? अब सेंट्रॉइड का इनर्शिया और डिस्टेंस, ये दो चीजें बड़ी मैटर करती हैं। खैर, point to be noted here कि आपका ये जो न्यू पॉइंट है या क्लस्टर इस बेस पे बनते हैं कि ये सेंट्रॉइड एक क्लस्टर का कितनी दूर है दूसरे क्लस्टर से, ठीक है, और अगर पॉइंट पहले क्लस्टर की तरफ खींचा आ रहा है तो पहले में आ जाएगा, दूसरा करीब है तो दूसरे में चला जाएगा, तीसरा करीब है तो तीसरे में चला जाएगा, ठीक है। और ये लाइनें जो होती हैं बिल्कुल सेंटर में, जो क्लस्टर को बनने पे मजबूर करती हैं, जो सेपरेट करती हैं क्लस्टर्स को, उन लाइनों को हम क्या बोलते हैं या उस बाउंड्री को हम क्या बोलते हैं, you have to look into that, ठीक है, जो क्लस्टर्स की डिवीजन में हेल्प करती हैं। सही हो गया, ओके। अब यहां तक आपको समझ आ गई होगी कि क्लस्टर्स कैसे बन रहे हैं, मीन्स की भी समझ आ गई होगी कि डिफरेंट क्लासेस के फिर मीन्स आते रहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर यहां पे दो पॉइंट आ गए, तीन बल्कि, ठीक है, और ये हमारा एक फॉरेन पॉइंट है, तो हम तो यहाँ पे फंस गए ना कि किस पॉइंट के करीब हमने देखना है इसको।
ऐसे ही है। मतलब ये कि यहाँ पे तीन पॉइंट है क्लस्टर में और ये न्यू पॉइंट है। हम किस पॉइंट से इसका डिस्टेंस देखेंगे कि ये किसके नियर है, यहाँ पे हम फंस जाते हैं। फिर बनता है हमारा centroid based on the mean of those three points. आजम भाई आपका क्वेश्चन था सेंट्रॉइड कैसे बनता है। अगर हम यहाँ पे एक पॉइंट लगाते हैं और हम तीन पॉइंट्स को डिवाइड करने पे तुले रहते हैं कि यार इसका इसका करीबी है, इसका करीबी, इसका करीबी, वो सारे मिलके फैसला करते हैं चलो हम तीनों की एवरेज निकालो, यहाँ पे यहाँ से डिस्टेंस देख लो, तो वो सेंट्रॉइड कहलाता है। ठीक है, सारे पॉइंट्स का एक सेंटर पॉइंट, यानी कि हर एक क्लस्टर का जो आप कह सकते हैं कि सारे पॉइंट जिस साइड पे मुंह करके सारा कुछ करते हैं उस पॉइंट को कह सकते हैं। मैं अगर बईद ना हो और मेरे पे अगर फतवा ना लगे तो आप बात समझ रहे हैं कि हम लोगों का सेंट्रॉइड कहाँ पे है। अगर एज ए मुस्लिम आप देखें, so you have to say prayer एक तरफ मुंह करके किबला की तरफ, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे वो एनोलॉजी लगाऊं तो ये कोई गलत बात नहीं होगी। We have decided one centre कि यार इस तरह मुंह करके हमने नमाज पढ़नी है। तो इसी तरीके से अगर आप सेंट्रॉइड की बात करें तो वो भी यही है कि सभी लड़ने की बजाय वो कहते हैं कि यार ये पॉइंट है, यहाँ की तरफ हमने सारी बातें करनी है। सही है। ये मिसाल मैंने इस वजह से दिया ताकि आपको समझ आ जाए। और बाकी रही बात कि सेंट्रॉइड कैसे बनता है और कौन कौन सी चीजें, we will see that later on. अच्छा जी, अब algorithm के पीछे क्या साइंस चलती है उसको देखते हैं। के मीन्स के पीछे चल क्या रहा है, ठीक है। सबसे पहली चीज, ये चार स्टेप्स के अंदर काम करता है। के मीन्स चार स्टेप के अंदर काम करता है, मेजर चार स्टेप्स हैं। फोर स्टेप आउटलाइन मैं आपको देने लगा हूं यहाँ पे के मीन्स की। पहला है इनिशियलाइजेशन। इनिशियलाइजेशन, इनिशियलाइजेशन क्या होता है? स्टार्ट में ना यार, इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि आप यहां पे पॉइंट लगा दें तीन और पूरे डेटा को बोलें कि जो जिस पॉइंट के करीब लगता है ना, जिसको लगता है कि मेरा जो पॉइंट है वो इस डेटा के, इस सेंट्रॉइड के करीब आ रहा है, वहां वहां पे चले जाओ। मतलब ये कि ये पांच पे लगा हुआ है, ये दस पे लगा हुआ है, ये पंद्रह पे लगा हुआ है, ठीक है। मैं यहां पे कहता हूं कि ये फाइव हंड्रेड लिखते हैं, थाउजेंड एंड फिफ्टीन हंड्रेड। मैं कहता हूं यहाँ पे कि आपको पर डे कितना कमाते हैं, ठीक है। और अगर आपका इसके करीब पॉइंट है आप यहाँ पे चले जाएं, इसके करीब है यहाँ पे चले जाएं, इसके करीब है यहाँ पे चले जाएं, ठीक है। सो व्हाट हैपन्स, ये रैंडमली तीन, अगर आपने तीन क्लासेस बोली है ना, तीन सेंट्रॉइड इनिशियलाइज कर देगा रैंडमली। फिर डेटा पॉइंट आते जाएंगे इसके आसपास, फिर दूसरे पॉइंट के आसपास डेटा पॉइंट्स आते जाएंगे, फिर तीसरे पॉइंट के पास आते जाएंगे। आप गौर करें कि पहले वाले का सेंट्रॉइड वहीं पे रहे तो ठीक है, कोई मसला नहीं है, लेकिन दूसरे वाले का सेंट्रॉइड किनारे पे आ गया। अब जैसे ही डेटा पॉइंट्स आते जाने हैं ना, ये सेंट्रॉइड इसका रिप्लेस होता जाना है टू द मिडल, क्योंकि नहीं तो बंदों ने जो नए आने उन्होंने रोला डालने लग जाना है। तो इस वजह से इनिशियलाइजेशन के लिए कोई ना कोई सेंट्रॉइड वहां पे होता है। इसकी बात करें, ये तो बहुत दूर निकल गया, सो ये भी खींच के सेंट्रॉइड बिल्कुल सेंटर में आ जाता है based on the means of those points, ठीक है। आ रही समझ? अब अक्सर आपने थ्री डी एनिमेशन में देखा होगा, कभी कभी प्लॉट बन रहा होता है और एक पॉइंट उठ के वहां पे जा रहा होता है। मुझे नहीं पता आप में से ग्राफिक डिजाइनर कितने हैं, उनको सेंट्रॉइड बहुत अच्छे तरीके से समझ आ जाना है, जिसके इर्द गिर्द पूरे एक्सिस के चीज घूमती है, ठीक है। मतलब ये कि अगर आप किसी चीज का सेंटर देखें और इसको रोटेट करें ऐसे करके, तो वो बिल्कुल सेंटर में उस एक्सिस के इर्द गिर्द घूमे चीज। फॉर एग्जाम्पल यार मेरे पास यहाँ पे कौन सी मिसाल है, मैं मिसाल आपको वो दूंगा जिससे शो ऑफ भी ना लगे। अक्सर औकात लोग ना शो ऑफ का कहने लग जाते हैं। चलो खैर, ये है मेरे पास जी एयरपॉड पड़े हुए, सॉरी मैं अनइंटेंशनली लेके आया हूँ, ठीक है। अब मैं अगर इसको साइड से पकड़ के घुमाऊंगा तो ये पूरा घूमेगा नहीं, गौर कीजिएगा, मतलब मुझे फोर्स लगानी पड़ेगी। अगर मैं सेंटर से पकड़ के घुमाता हूं तो पूरा एक्सिस यहाँ पे इजीली घूम जाएगा। इसकी मिसाल एक रस्सी की आप ले लें कि आप सेंट्रॉइड सेंटर में है ना, ऐसे घुमाएंगे ना तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हर पॉइंट पे इक्वल होगी घुमाते हुए, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप किसी भी शेप में कोई डेटा आपके पास पड़ा है, अगर उसका सेंटर सभी का एक है ना एक्सिस, तो आप उसको जब घुमाएंगे ना वो उस साइड पे मूव नहीं करेगा, ठीक है। जैसे अक्सर औकात बिल्कुल एहसान भाई की एग्जांपल बड़ी फिट बैठती है, उंगली पे लोग बुक्स नहीं घुमाते होते, अगर वो सेंट्रॉइड सही ना हो तो बुक किसी दिन नहीं बजती होती थी अक्सर औकात स्टार्ट स्टार्ट में जब वो प्रैक्टिस करते थे। So that's the analogy. Frisbee कभी खेली है आपने? फ्रिस्बी भी खेली होगी, अक्सर औकात वो भी घुमा रहे होते थे, ठीक है। फिर एक फुटबॉल की एग्जांपल आ जाती है, लेकिन वो सेंट्रॉइड नहीं है, वो किनारे पे घूम रहा है, उसका एक्सिस सेंटर में है, ठीक है। दैट्स अनदर एग्जांपल। सो ये सारी चीजें मैटर करती हैं सेंट्रॉइड के ऊपर। ओके, इनिशियलाइज हमने ऐसे वाला किया जो बिल्कुल रैंडम था, ठीक है। अब दूसरे पॉइंट पे जाते हैं, इनिशियलाइजेशन की समझ आ गई। सेकंड पॉइंट बड़ा आसान है, दिस इज कॉल्ड असाइनमेंट।
ये वो असाइनमेंट नहीं है जो आप नहीं बनाते, ये और असाइनमेंट है। अक्सर लोगों को समझ आ गई थी कि इसने अब ये पॉइंट मारना है। बिल्कुल मैं मारता हूँ पॉइंट। अब लोग ये ना करने लग जाएं कि सर ताने देने लग गए हैं, कोई टॉन्ट ताने नहीं है, जाहिर बात है आपने करनी तो है नहीं, मैं जो मर्जी कह दूं, सही बात है ना। तो ये असाइनमेंट वो असाइनमेंट है which assigns each data point to their nearest centroid. ये जो मैंने ऊपर ऊपर आपको डायग्राम बना के दिखाई ना, ये असाइनमेंट वो है। इनिशियलाइजेशन ये है कि आप सिर्फ और सिर्फ सेंट्रॉइड लगाएं, असाइनमेंट ये है कि आप centroids के नियर वाले पॉइंट बना दें, ठीक है, समझ आ गई असाइनमेंट की। फिर तीसरा है पॉइंट आपका अपडेट का। अपडेट क्या है? The position of each centroid is recalculated. जो मैंने आपको ऊपर पूरा प्रोसेस समझाया ना, that the step is update. The position of each centroid is recalculated. किसकी बेस पे रिकैलकुलेट की जाती है? आपके डेटा पॉइंट्स के मीन्स की बेस पे, ठीक है, जो उस क्लस्टर के अंदर है। इसी वजह से तो इसका नाम पड़ा है ना के मीन्स। अब आपको मैं के और मीन्स की वैल्यू यहाँ पे बताता हूँ। इनिशियलाइजेशन आप करते हैं के नंबर ऑफ क्लस्टर से, फिर आप अपडेट करते हैं मीन्स से, के मीन्स बन गया। अब समझ आई के मीन्स कहां से निकला है, इसके पीछे साइंस क्या है। तीन स्टेप के अंदर के मीन्स आपको समझ आ गई। अब चौथे स्टेप पे चलते हैं। This step is called iteration. जब बाहर बोलने लगता हूँ बर्गर सा बन जाता हूँ, इटरेशन, साथ में यू नो लगाता हूँ, इटरेशन। इसमें क्या होता है, अब बड़ी खूबसूरत बात है यहाँ पे। Step number two and three repeated again again and again and again until आपका सेंट्रॉइड मूव करने से रुक जाए। समझ आई बात की? इटरेशन का मतलब क्या है? एक और मिसाल देता हूं। आप एक पेंट का कोट मारते हैं तो वो अच्छी नहीं ना लग रही होती, आप उसको सूखने देते हैं, दूसरा मारते हैं कोट, तीसरा मारते, चौथा मारते, पांचवा, जब तक वो सेट ना हो जाए। यहां पे इटरेशन का मतलब ये है कि you do step number two यानी कि assignment and update again and again and again, ताकि आपका सेंट्रॉइड ज्यादातर मूव ना करे। अच्छा, अब स्टेप टू एंड थ्री इसमें रिपीट किया जाता है।
until centroid doesn't या centroids do not move. ये do not move तो ठीक है, लेकिन इसके साथ एक लफ्ज यूज किया जाता है which is called significantly. Significantly मतलब अगर मूव कर रहा है तो कोई फर्क नहीं पड़े। फॉर एग्जाम्पल अगर यहां से यहां आ गया तो इट्स फाइन, इतने तो एरर के चांसेस भी होते हैं ना, लेकिन अगर यहां से उठ के यहां तक आ रहा है दिस इज बैड। तो सिग्निफिकेंट का मतलब होता है जिससे कोई फर्क पड़े, विच कॉजेज बिग चेंजेस। समझ आ गई? सिग्निफिकेंट का लफ्ज जो है स्टैट के अंदर मैंने बड़ी डिटेल में आपको समझाया, less than equal to point zero five वाला सीन, तो आपको अब समझ आनी चाहिए कि सिग्निफिकेंट का मतलब क्या है। इटरेशन की समझ आ गई? ओके, अब अगली बात करते हैं। अब हमारे पास इटरेशन आ गई, अब हमारे पास चार स्टेप क्लियर है, इनिशियलाइज, असाइनमेंट, अपडेट, इटरेशन। ठीक है, इन सभी का मकसद क्या हुआ? अच्छा, इटरेशन में एक और बात बता दो, या तो ये मूव सिग्निफिकेंटली ना करे और हमारा जो गिवन नंबर है ना इटरेशन का वो हमें मिल जाए। मतलब मैं कहता हूँ पंद्रह इटरेशन करनी है बस, या तो आप खुद से बता दें इतनी इटरेशन करो, ठीक है, या आप जब तक वो मूव ना करे, राइट? ओके, अब सेंट्रॉइड्स को थोड़ा सा समझते हैं यहाँ पे, क्या ख्याल है? सेंट्रॉइड को समझते हैं पहले थोड़ा सा और, ताकि आपको क्लियर हो जाए चीजें, क्योंकि जाहिर बात है अगर मैं कहूंगा कि इसकी असाइनमेंट आप चेक कर लें तो वो तो होना नहीं है काम, इससे बेहतर है मैं खुद ही समझा दूं, पांच मिनट भी हमने फिर लगाने, क्या ख्याल है? टोंटे नहीं मार रहा, आपको थोड़ा सा वो समझा रहा हूँ कि यार काम किया करें, आपका फायदा, मेरा कोई फायदा नहीं। सेंट्रॉइड बने सेंटर ऑइड्स, ऑइड्स का मैनू पता नहीं, इदा पता मैनू, सेंटर होता है, ठीक है। अब मैंने कैसे याद किया है, वो वाला सेंटर जो पॉइंट्स को आपस में मिलने में मदद करता है, एड सेंट्रोइड्स मैंने करके इसको याद किया हुआ है अपनी तरीके से, punjabi हैं तो तरीके अपने बनाए हैं देसी बंदों की तरह। तो मैं कहता हूँ ये वो वाला पॉइंट होता है जो आप खुद से बताते हैं और उसके इर्द गिर्द सारा एक जाल आके बन जाता है, ठीक है। जैसे यार वो स्टेज पे अक्सर औकात अगर आप ये जो सिंगिंग के शो होते हैं आपने देखे होते हैं ना, स्टेज पे लोग आते हैं, वहां पे क्रॉस का निशान लगाता है, American got talent, British got talent, ऐसे करके शोज। कभी आपने गौर किया वो स्टेज के सेंटर में एक निशान जो है वो क्या है? अभी भी नहीं समझ आया?
अगर आप गौर करें ना तो वो कहते हैं कि यहाँ पे आके खड़े हो, क्यों? क्योंकि हमारे कैमरे का एंगल यहाँ पे फिट बना हुआ है ऑलरेडी, माइक और कैमरे का एंगल। बेसिकली उन्होंने सेंट्रॉइड सेट किया स्टेज का कि यहाँ पे रहेगा तो हमारा सारा कुछ इसके इर्द गिर्द अच्छा रहेगा, ठीक है। अब आप खुद देखें कि अगर वो बंदा या बंदी परफॉर्म कर रहे हो एक स्टेज के कोने पे और ऊपर से उन्हें गोल्डन बजर मिल जाए तो उन्होंने तो बजर जाया गया ना, समझ रहे बात को। तो वो जो क्लस्टर है ना पूरे का पूरा, वो वहां पे आके फेंकते हैं। मैं ये आपको एग्जाम्पल वीडियो में भी शो करवाना चाहता था, लेकिन फिर कॉपीराइट्स की वजह से मैं नहीं शो करवा पा रहा, तो लेकिन आप समझ रहे हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है? पहली बात तो ये कि यूजर इनपुट होती है, ये यूजर बताता है कि के की वैल्यू कितनी रखनी है, मतलब ये के की वैल्यू पे डिपेंड करता है ना कितने centroids बनेंगे, हर क्लस्टर का अपना अपना। दूसरी चीज, ये सेंट्रॉइड आपको हेल्प करते हैं, अगेन वही चीज मैं बता रहा हूं लेकिन in a different way, data point को खींचने में। ये अपनी तरफ डेटा पॉइंट्स को खींचते हैं, मतलब इनकी रेस लगी होती है कि ये मेरा, ये तेरा, ये मेरा तेरा, डिक्कम डिक्कम डोया डो, अस्सी नब्बे पूरा सौ, याद है, इनी मिनी मिनिमो। या वो एक और होता था कि जब यार वो क्रिकेट खेलते हैं तो दो टीमों में नहीं रखते कि ये वाला मेरा प्लेयर है, ये वाला तुम्हारा प्लेयर है, ये वाला मेरा प्लेयर है, ये वाला तुम्हारा प्लेयर है। डिकम डोया डो वो कहते होते हैं ना, punjabi का तो मैंने पता इनी मिनी मिनिमो, पता नहीं वो urdu वाले करते होंगे, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो। ये भी एक चीज है कि आपने वो खत्म करके कहना एक दा नाम बिल्ली, एक दा नाम सांप, तो आप कहते हैं बिल्ली, बिल्ली के एक बंदे ने नाम रखा होता है वो आपका हो जाता है, फिर दूसरा सांप किसी का हो जाता है। तो वो बेसिकली वो एक दूसरे का कंपटीशन चल रहा है कि ये मेरी टीम में आएगा, ये मेरी टीम में आएगा। के नंबर ऑफ क्लस्टर्स है, नंबर ऑफ टीम्स आप कह लें, डेटा पॉइंट्स आपके प्लेयर्स हैं। अगर मैं इसको कहूं कि नंबर ऑफ टीम्स और ये आपके प्लेयर्स हैं, ठीक है, तो ये नंबर ऑफ टीम्स हर प्लेयर को अपनी तरफ खींचते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि सेंट्रॉइड डिटरमिन करता है कि टीम कैसी बनेगी। इसका मतलब है अगर वो अपने जैसे एक ही ग्रुप के पॉइंट्स एक तरफ खींचेगा तो वो ज्यादा अच्छा है। अब पीएसएल वाला काम हो, अब मेरी बात बड़ी एग्जांपल सुनिएगा गौर से, और वो डिकम डिकम डोया डोया, ये जो एकड़ बकड़ वाली एग्जांपल मैंने आपको बताई है, या बर्गर बच्चे जो इनी मिनी मिनी मो कर लेते हैं, तो इन सभी एग्जाम्पल्स में सारी टीम आपकी देसी है, विच एक गोरा आ गया है पीएसएल के अंदर, तो बाकी किसी को इंग्लिश नहीं आती, तो क्या होना है, क्लस्टर गलत नहीं हो गया काम? वो कैसे कहेगा कि सिंगल लेनी है इशारों से वहां पे? सो, इस वजह से ये बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं तो फॉर्म अ क्लस्टर। अगर यही गलत काम करेंगे तो आपका क्लस्टर गया, खत्म, टाटा बाय बाय, ठीक है। लेकिन इसी सेंट्रॉइड के इर्द गिर्द पूरा के मीन्स क्लस्टर घूमता है। अब इसमें जो पॉइंट्स हमने याद रखने हैं वो कौन कौन से हैं? पहला पॉइंट सेंट्रॉइड के लिए जरूरी है कि आप नंबर ऑफ क्लस्टर्स बेहतरीन तरीके से चुनें। दूसरा पॉइंट जरूरी है आप सेंट्रॉइड की इटरेशन बेहतरीन तरीके से चुनें। ये दो चीजें आपने अच्छी चुन ली, के का नंबर और दूसरा इटरेशन का नंबर, तो आपका सेंट्रॉइड बेस्ट बनेगा। ठीक है, समझ आ गई बात की? और यही पूरे के मीन्स क्लस्टरिंग के जान आन शान बान सब कुछ है। अब यहाँ पे अगली एक कॉन्सेप्ट की तरफ हम चलते हैं, अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। अब हमने नंबर ऑफ के के लिए, के को सेट करने के लिए जो दो मेथड्स हैं उनके बारे में देखते हैं कि नंबर ऑफ के को हम कैसे सेट करते हैं। ठीक है, और फिर अगली चीजें हम देखेंगे कि आप राइट नंबर ऑफ क्लस्टर्स को चूज करने के बाद और कौन सी चीजें ऑप्टिमाइज करने में हमें हेल्प करती हैं। ठीक है, के को चूज करने के लिए पहले मैं के की बात करता हूं, फिर इटरेशन ऑप्टिमाइजेशन की बात करता हूं। हमारी दो डायरेक्शन यहाँ पे बन रही है। ठीक है, ये दोनों ऑप्टिमाइज करनी है ना, मैंने ये बताया आपको। के के लिए आपके पास दो मेथड होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है आपका कोहनी मेथड, जिसको हम एल्बो मेथड बोलते हैं, एंड सेकंड वन इज आपका सिलुएट मेथड, द सिल आउट या silhouette, S I L H O U E double T E. मैंने इसको कैसे याद किया और इसको कैसे याद किया मैं अभी आपको बता देता हूं। हम एक प्लॉट ड्रॉ करते हैं जिसमें डिफरेंट नंबर्स ऑफ क्लस्टर्स हमने यहाँ पे लिखे होते हैं, ठीक है, और इस साइड पे हम डिफरेंट अदर पैरामीटर्स को देखते हैं। सिंपली मैं आपको समझा रहा हूं, आपके प्लॉट के क्लस्टर्स की बेस पे ना इस तरीके से डायग्राम बनती है, और आपकी जहां पे ये कोनी सी आ जाए ना, आप कहते हैं कि ये वाला पॉइंट जो है ये बेस्ट है नंबर ऑफ क्लस्टर्स के लिए। ठीक है, इस वजह से इसको एल्बो मेथड बोला जाता है।
सही है, बड़ा आसान आसान सा इसका आंसर है कि एल्बो मेथड क्यों बोला जाता है इस वजह से। और ये प्लॉट जो है ये हम बना के भी देखेंगे, so don't worry about it. मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि अभी हमारे पास इंपॉर्टेंट चीजें कौन कौन सी हैं। अब अगली चीज है सिल्वर्ट मेथड। इसके अंदर एक बम्प सा बनता है, मैंने इसको वैसे याद किया, एक सिल्वेट बनती है आपके प्लॉट की, ठीक है, मैंने ऐसे याद किया। यहां पे इस तरीके से आपका प्लॉट बनता है and something like this happens. तो आप वहां से पॉइंट डिसाइड करते हैं कैलकुलेट करके कि ये वाला बेस्ट है, ठीक है। So in both ways you have two methods जिनकी बेस पे आप डिटरमिन करते हैं कि आपका नंबर ऑफ क्लस्टर्स कैसा है। इसके अलावा अदर मेथड्स भी हैं, लेकिन बहुत ज्यादातर आपका एल्बो मेथड या सिल्वर्ट मेथड यूज होता है, और एल्बो मेथड बहुत ज्यादा साइंटिस्ट जो है वो इजीली यूज करते हैं ताकि उनको पता चल जाए कि यार यही चीज है, क्योंकि जाहिर बात है एट द एंड आपको रिजल्ट सेम मिलता है इसका, ठीक है। लेकिन हम किस तरीके से ऑप्टिमाइज करते हैं आपकी इटरेशन को, प्रोसेस ऑफ इटरेशन को, ठीक है। इस पे जाने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं छोटी सी कि प्लीज आप जरा गूगल करें एंड चेक करें कि जो दूसरे मेथड है एल्बो और सिल्वर्ट के अलावा वो कौन कौन से हैं, which are other methods to optimize the number of k in K-means clustering, ठीक है। साथ में नाम भी लेना है आपने, प्रोनाउंसिएशन भी देख लीजिएगा।
गैप स्टैटिस्टिक्स तो आपको पता चल गया होगा, गैप का स्टैटिस्टिक आता है कि कितना उसके अंदर फर्क है based on the different analysis, statistical analysis. इसके अलावा भी काफी लोग नाम लिख रहे हैं, सो जितने भी आप एल्गोरिथम देखें देख सकते हैं चैट जीपीटी से भी और बाकी अदर एल्गोरिथम्स भी, ठीक है। तो ये आपकी असाइनमेंट भी है, तो इसको लिख लिया करें साथ में, नोटबुक जब मैं आपको भेजूँ तो आप उसके अंदर ही ऐड कर लिया करें तो आपके लिए फायदा होगा, ठीक है। इटरेशन की बात करते हैं, इटरेशन ऑप्टिमाइज कैसे करनी है कि कितनी इटरेशन अच्छी होंगी, ठीक है। हम क्या करते हैं बेसिकली एक एल्गोरिथम रन करते हैं और एक प्लॉट बनाते हैं based on the centroid value, कि सेंट्रॉइड की वैल्यू क्या है, ठीक है, एक्स और वाई एक्सिस पे, और हम नंबर ऑफ इटरेशंस के अगेंस्ट बनाते हैं उसको, समथिंग लाइक दिस। आपके पास नंबर ऑफ इटरेशंस ये जा रही हैं, ठीक है, और ये आपके पास सेंट्रॉइड की वैल्यू है जो मूव कर रही है। अगर आपके पास पहली इटरेशन पे ये पॉइंट है, दूसरी पे तकरीबन यहीं पे पॉइंट है, तीसरी पे यहीं पे पॉइंट है, चौथे पे ये, पांचवें पे ये, छठे पे आपके पास ये, सातवें पे ये, आठवें पे, तो आपकी इस तरीके से लाइन बन जाती है, समथिंग लाइक दिस। अगर आप इसको फ्लिप कर लें तो आपकी लाइन कुछ इस तरीके से बनेगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप सेंट्रॉइड की वैल्यू लिख रहे हैं, यहाँ पे अपना नंबर ऑफ इटरेशन लिखते जाएं, तो एक नंबर ऐसा आना है इटरेशन का जब आपके पास फॉर एग्जाम्पल, नहीं इस तरीके से नहीं, ये उल्ट हो गया, नीचे से ऊपर जानी है लाइन, जब आपके पास ये वाली लाइन ऐसे स्ट्रेट हो जाएगी तब आपकी सेंट्रॉइड की वैल्यू जो है ना वो वही रह रही है, तो आप उस जगह पे उस इटरेशन को ऑप्टिमाइज करके चूज कर सकते हैं लेटर ऑन, ठीक है। ये वही फंक्शन है कि सेंट्रॉइड की वैल्यू जब आपकी चेंज ना हो, ठीक है। अब हमारे पास अगला इसी से रिलेटेड टॉपिक ये आता है कि ठीक है, इटरेशन भी ऑप्टिमाइज कर ली, सब कुछ ऑप्टिमाइज कर लिया, now how can we evaluate the performance of K-means clustering? Evaluation कैसे करनी है?
आपको पता है ना पिछले डेटा के अंदर हमारे पास रिग्रेशन था, हमारे पास रिग्रेशन के अलावा क्लासिफिकेशन थी। जब हम उनको चीज़ों को बना रहे होते थे हमारे पास कुछ मैट्रिक्स होते थे, रिग्रेशन के सेपरेट होते थे और दूसरी चीज़ के सेपरेट होते थे क्लासिफिकेशन के। तो K-means clustering के एवेल्युएशन मैट्रिक्स कौन कौन से होंगे? जी, बड़ा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसका मैट्रिक क्या होगा, हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। जरा चेक कर लें, कोई मसला नहीं, चैट जीपीटीज वगैरह आपको दिए हैं, बाकी अकाउंट भी हैं, बार्ड भी आप चला रहे हैं, इसके अलावा एआई ऑप्टिमाइजेशन के एक्सटेंशंस भी आपको पता है। जरा देखें कि किस तरीके से हम एवेल्युएट करते हैं इसको, कौन सी एक चीज है जिससे हम कह सकें कि ये मॉडल अच्छा बना है। मैं आपको एक मिसाल दे देता हूं, शायद आपको और भी क्लियर हो जाए। हमारा मकसद है सेंट्रॉइड के इर्द गिर्द क्लस्टर बनाना, राइट? ठीक हो गया। और अगर क्लस्टर का ये वाला पॉइंट जिसे हम सेंट्रॉइड बोल रहे हैं, उसने जितने बंदों को खींचा है वो ठीक हैं कि नहीं ठीक, इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे? क्लस्टर के अंदर सम ऑफ स्क्वायर देख के, which is called distance from centroid, जिसको हम डब्ल्यू सी एस एस बोलते हैं, W C S S which is within cluster sum of squares. आपको याद आया सम ऑफ स्क्वायर से कुछ? मैं आपको बताता हूं। हमारे पास कुछ इस तरीके से रिग्रेशन की लाइन बनी थी, हमने ये वाले डिस्टेंस को कैलकुलेट करके उनका मीन लिया था, मीन लेने के बाद उसका स्क्वायर भी हमने लिया था, सम स्क्वायर। रीजन क्या थी उसकी? ताकि नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव कर दिया जाए, ठीक है। यहां पे भी इस वजह से स्क्वायर लिया जा रहा है, किस चीज का? Distance from centroid in a cluster, जिसको हम बेसिकली वेरिएंस बोलते हैं एक क्लस्टर के अंदर पॉइंट्स का सेंट्रॉइड से दूर होने को। उसको कैलकुलेट किया जाता है डब्ल्यू सी एस एस से। अब इसी चीज को अगर हम एक नाम देना, दिस इज कॉल्ड इनर्शिया।
अगर इसी चीज को हम एक नाम देना कि distance from centroid to the points, या आप ऐसे कह लें कि distance of data points to the closest centroid, उनको इनर्शिया भी बोला जाता है। मतलब ये कि ये एक हमारा सेंटर है, इसको हम सेंटर ऑफ ग्रेविटी बोल देते हैं। इसके इर्द गिर्द ये जितने पॉइंट्स लगे हैं इन सभी का डिस्टेंस ऐसे मेजर किया जाएगा, इसको स्क्वायर किया जाएगा, फिर इसको सम किया जाएगा। ठीक है, उसकी रीजन यह है कुछ का माइनस में आना है, कुछ का प्लस में आना है, and so on and so forth. सही है। अब यही चीज जब हम सम कर रहे हैं, हम किस चीज को सम कर रहे हैं, अब गौर कीजिएगा। हमने ये वाला पॉइंट लगाया, इसके इर्द गिर्द सभी पॉइंट्स के डिस्टेंस को सम किया, स्क्वायर किया और उसको फिर कर लिया सम। तो हमारे पास बेसिकली ये वाला पॉइंट नहीं आ गया। तो इन फिजिक्स अगर एहसान भाई की डेफिनेशन अभी देखें चैट के अंदर, inertia in physics is the measure of mass of an object. तो ये टोटल चीज किस चीज को शो करती है? जब हम डिस्टेंस भी कैलकुलेट कर रहे हैं, सेंट्रॉइड भी कैलकुलेट कर रहे हैं, सरकमफ्रेंस तो चलो बात की बात है ना, क्योंकि ये बिल्कुल गोल नहीं होता। दिस इज सम सम हाउ के क्लस्टर आपके ऐसे बने होते हैं, सम हाउ आपके क्लस्टर डिफरेंट शेप में होते हैं, सो यू डोंट से कि ये आपका, अ, बेसिक गोलाई में सरकमफ्रेंस होगा, उसके लिए हम ये चीज शेयर करते हैं। बट अगर हम डिस्टेंस को कैलकुलेट कर लें तो इसी को हम इनर्शिया बोलते हैं, जो असल में क्लस्टर का साइज बताता है हमें। सही है। अब इसको और फर्दर देखते हैं। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगेन एक और काम करें, आप चेक करें कि इनर्शिया जो है ये K-means clustering में किस चीज को बोला जाता है and how we can calculate this. फिर इसके मैथमेटिक्स के पीछे जाते हैं। परेशान तो नहीं हो गए ना? अगर हो भी गए हैं इसको जरा कैलकुलेट करें, हम देखते हैं अभी से।
बेसिकली डब्ल्यू सी एस एस का नाम इनर्शिया है, ठीक है। अगर आप डब्ल्यू सी एस एस को मेजर कर लेते हैं which is also called inertia, यानी कि within cluster sum of square squares, तो वो वही चीज है। और यही है एक मैट्रिक आपका K-means clustering को चेक करने का, सही है। अब ये हमें बताता क्या है, इसको मैं आपको डिटेल में यहाँ पे अभी समझाता हूँ, क्योंकि इस पे मैंने जानबूझ के ज्यादा टाइम लगाना है, वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। जो फिजिशियन नहीं है या फिजिसिस्ट जो भी बोलते हैं उसे, जिन्होंने फिजिक्स नहीं पढ़ी, ठीक है। तो हो क्या रहा है यहाँ पे, गौर कीजिएगा। आपके पास इनर्शिया क्या होता है, लिटरली ये डब्ल्यू सी एस एस यानी कि within cluster sum of squares है, within cluster sum of squares, ठीक है। अगर इसकी मैं इक्वेशन लिखूं तो बड़ी सिंपल सी है, समेशन, ये मैं वही लिख रहा हूं जो एहतशाम भाई ने यहाँ पे लिखी हुई है, ताकि आपके पास ऑलरेडी ये पहुंची हो और आपको पता हो, ठीक है। हमने डिस्टेंसेस कैलकुलेट किए हैं सेंट्रॉइड से बाकी सभी पॉइंट्स के और उनको सम कर लिया, ठीक है। जो मैंने पहले आपको समझा दिया कि ये सेंट्रॉइड है तो हर एक डिस्टेंस को कैलकुलेट करना है, फिर उसका स्क्वायर लेना है, यानी कि माइनस टू का स्क्वायर प्लस फॉर एग्जांपल थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, स्क्वायर करके उसका सम ले रहे हैं। तो ये सभी को जब जमा करेंगे this will called within cluster sum of squares. तो खैर ये हमारे पास इक्वेशन आ जाती है distance of from centroid to the other points, और उसका स्क्वायर लेते हैं, देन उसका समेशन लेते हैं, मतलब सभी को सम करके, ठीक है। अब अगर इनर्शिया लो होगा दैट शोज के हमारे पॉइंट्स पास पास हैं, दूर दूर नहीं है। वो कहते हैं ना इतने पास पास ख्वाबों के है राज, तो ये वो वाला पास पास है, ठीक है। ये जितना इनर्शिया कम होगा, यानी कि जितनी डब्ल्यू सी एस एस की वैल्यू कम होगी, उतना एक क्लस्टर टाइटली पैक्ड होगा। टाइटली पैक्ड का मतलब बेस्ट क्लस्टर है, क्योंकि उसके एरर के चांसेस कम हैं।
ठीक है, इसका मतलब ये है कि आपका अगर डब्ल्यू सी एस एस आप कैलकुलेट करते हैं, यानी कि इनर्शिया कैलकुलेट करते हैं, और वो एक नंबर ऑफ क्लस्टर्स की बेस पे कम आ रहा है, दूसरे के बेस पे ज्यादा आ रहा है, तो आप कौन सा सिलेक्ट करेंगे? जिसका डब्ल्यू सी एस एस कम आ रहा है, ठीक है। और ये भी नहीं कि कम आ रहा है लेकिन उसकी आगे चेंजेस हो ही जा रही हैं। तो एल्बो मेथड के अंदर मैंने जो आपको बताया था ना, लेफ्ट साइड पे जो चीज होती है वो बेसिकली आपकी डब्ल्यू एस एस होती है, ठीक है, और W C S S same चीज, डब्ल्यू एस एस में बोल रहा हूँ, डब्ल्यू सी एस एस। उससे क्या होता है, आप नंबर ऑफ क्लस्टर्स की बेस पे उसको चेक करते हैं। अब ये भी नहीं है कि, अब देखिए मेरी बात सुने, अगर बिल्कुल ही जीरो हो जाएगा इनर्शिया, इसका मतलब है सारे एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए हैं, मतलब हमने स्टैक करके खड़े कर दिए सारे पॉइंट, वो भी गलत है। बनाना तो क्लस्टर है, फिर कल्ला कल्ला चौल ते कल्ली कल्ली देगी वाली एग्जाम्पल होगी ना, कि अगर अकेले अकेले बनाने हैं तो उतने नंबर ऑफ क्लस्टर बना लो। सो इसका मतलब ये है कि नंबर ऑफ क्लस्टर्स जहां पे एक एल्बो बने उस पॉइंट पे हमने नंबर ऑफ क्लस्टर चूज कर लेने हैं और उसकी लेफ्ट साइड पे हमने ड्रॉ करना है W C S S, something like this. ये आपके नंबर ऑफ क्लस्टर्स हैं, यहाँ पे आपका सम ऑफ स्क्वेयर्ड आ गया, आपने कुछ इस तरीके से ड्रॉ करना है और ये नंबर ऑफ क्लस्टर्स चूज कर लेने हैं, ठीक है। तो ये ऑप्टिमम नंबर ऑफ क्लस्टर होगा। बट अगर आप यहाँ पे बात करें किसी की, तो आप उनमें से कंपेयर करेंगे जिसका डब्ल्यू सी एस एस कम होगा वो ज्यादा टाइटली पैक है। इसका मतलब जिसका डब्ल्यू सी एस एस यानी कि इनर्शिया ज्यादा है, तो वो क्या कर रहे हैं आपको, वो तंग कर रहे हैं। ये वही एग्जाम्पल हुई कि एक बंदे से पूछा जाता आपका बड़ा बेटा क्या करता है, वो कहता है ये मुझे तंग करता है। तो यहाँ पे भी बड़े से मुराद के जिससे डब्ल्यू सी एस एस ज्यादा है, that is actually not tightly packed, और वो लूजली पैक्ड है। लूजली पैक्ड का मतलब है कि क्लस्टर सही नहीं बना, ठीक है। सो हम इस तरीके से ये काम करते हैं। बिल्कुल हम जब कोडिंग में करेंगे आपको ग्राफ से और भी इसका कॉन्टेक्स्ट जो है वो समझ आ जाएगा।
ठीक है जी। अब ये तो मैंने बता दिया आपको इनर्शिया, ये हमें एक, एक मैट्रिक है चेक करने के लिए कि आपका क्लस्टर कैसे बने हैं। दूसरा मैट्रिक, पहला इनर्शिया हो गया, दूसरा है जी हमारे पास silhouette score, S I double L, double L है कि सिंगल एल है, S I L H O U E double T E, silhouette, silhouette, silhouette score. ठीक है। अब सिलुएट स्कोर क्या होता है, आपको क्या लगता है इसमें और दूसरे डब्ल्यू सी एस एस में क्या फर्क हो सकता है? थोड़ा सा मेरा साथ देना ताकि मुझे भी पता चले, आप भी साथ में तगदो कर रहे हैं, वरना यहाँ पे अक्सर औकात आप सो जाते हैं। सो सिलुएट स्कोर लिखें और मुझे बताएं कि ये कैसे डिफरेंट होगा। बड़ी आसान सी बात है, आपको मैंने स्टार्ट में बताई थी, ये याद हो अगर आपको। नहीं, शक्ल से तो जारी बात है इसके अंदर बम्प होगा, लेकिन मकसद क्या है इसका? हमने यहाँ पे पिछले में देखा within cluster sum of squares. अब आगे हम क्या देखने वाले हैं उसके बारे में बात करते हैं। एक पॉइंट अगर एक क्लस्टर में है तो वो अपने जो बाकी क्लस्टर के कैंडिडेट है उनसे कितना मिलता है, समझ रहे हैं बात को कि नहीं? एक पॉइंट आपका एक क्लस्टर में है तो वो बाकियों से कितना मिलता है, उसको हम सिलुएट स्कोर बोलते हैं। अब इसके लिए अगर अब इसको मैं डिफाइन करूं तो यहां पे आएगा सिलुएट स्कोर, यानी कि सिलुएट स्कोर जो है इज अ मेजर, यानी कि ये हमें एक कॉन्टिन्यूस या डिस्क्रीट वैल्यू कोई भी दे सकता है, of how similar an object, of how similar an object is to its own cluster.
मैं यहाँ पे क्लस्टर्स डेटा पॉइंट लिख देता हूँ कि क्या ये बाकी पॉइंट्स भी इसके से मिलते जुलते हैं कि ये अलहदा ही बस इसमें आ गया हुआ है। इसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ बड़ी आसान सी। ये आपका एक क्लस्टर बना है और ये बेचारा इसी क्लस्टर में आ गया, ये कोने वाला, ये वाला। तो क्या ये उन जैसा ही है? क्या ये गलती से दूसरे क्लस्टर का तो नहीं है जो यहाँ पे खींच के ले आए हम? अब समझ आई जो आप कह रहे थे कि सेंटर में अगर दोनों डिफाइन लाइन पे आ जाता है कि राइट क्लस्टर भी उतनी ग्रेविटी रखता है लेफ्ट भी, तो हम उस पॉइंट को देखेंगे हाँ भाई तू दस किधर जाना है, यानी कि तुम देखो कि तुम्हारे जैसे कितने लोग हैं, तुम देखो कि तुम्हारे जैसे डेटा पॉइंट्स कितने हैं। So that's how you see its own cluster के डेटा पॉइंट के साथ अगर वो देखेगा तो this is called cohesion. Cohesion क्या होती है? आपका अपने जैसों के साथ कितना similarity इंडेक्स है, या कंपेयर टू अदर क्लस्टर और कंपेयर टू अदर क्लस्टर्स, इसको हम क्या बोलते हैं? सेपरेशन। यानी कि आप देखता है, वो देखता है दोनों साइडों पे, मतलब एक बेचारा डिफाइन लाइन पे आ गया है ना, तो वो दोनों साइडों पे देख के अपने जैसों की तरफ जाएगा। और यही सेम स्टोरी होती है जो अंदर क्लस्टर के बैठे हुए हैं, ठीक है, समझ आई बात की? इसकी मिसाल मैं देता हूँ, जब हम जैसे लोग पाकिस्तान में लाहौर एयरपोर्ट पे उतरते हैं ना सुबह के चार पाँच बजे, वहां पे लाइनें लगी होती हैं और हम भाग के उस लाइन पे जाते हैं जो कम बड़ी लाइन होती है, मतलब ज्यादा तेज से बंदा काम कर रहा है और वहां पे हम चले जाते हैं, ठीक है, मतलब उस जगह पे जहां पे हमें फायदा ज्यादा हो रहा है और वो हमारे सेंट्रॉइड के और भी करीब आने में मदद देता है। एक और चीज यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं, बच्चे हमेशा उन बच्चों के साथ खेलते हैं जिनसे वो उनसियत फील करते हैं। रीजन क्या है? वो देखते हैं कि मैं इनके जैसा हूँ या जैसी हूँ तो मैं इनके साथ प्ले करूंगी जाके। अगर वो थोड़ा सा डिफरेंट फील करें then they don't go at that direction. तो वो ये भी देखते हैं कि अच्छा ये वाले मेरे पास है, चल भाई जान दो इस साइड पे, दूसरों को भी देखा अगर नहीं यहाँ पे नहीं। So they choose in a way cohesion और सेपरेशन की बेस पे। तो सिलुएट स्कोर ज्यादा इंपॉर्टेंट हुआ कि इनर्शिया ज्यादा हुआ इंपॉर्टेंट? दोनों ज्यादा इंपॉर्टेंट हुआ।
ठीक है, कैसे दोनों ज्यादा इंपॉर्टेंट है? उसकी रीजन ये है कि जो डब्ल्यू सी एस एस है वो within cluster sum of squares है, वो तो टोटल बता रहा है ना कि एक क्लस्टर का इनर्शिया कितना है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं, फिर यहाँ पे अगर स्कोर ज्यादा हुआ, अगर आपका सिल्वर्ट स्कोर, मैं इसको सिल स्कोर बोल दूंगा अभी के लिए क्योंकि बार बार मैं लिख रहा हूं, अगर ये ज्यादा हो यानी कि प्लस वन हो, इसका मतलब है कि that indicates the object is well matched to its own cluster, यानी कि ज्यादा स्कोर ये वेल मैच करता है ओन क्लस्टर के साथ। और अगर ये स्कोर कम हो यानी कि नियर टू जीरो हो, तो ये क्या करेगा, ये कहेगा कि नहीं भाई, मैं ऑब्जेक्ट जो है लोअर स्कोर के साथ, वो ये कहेगा कि डेटा के अंदर क्लस्टर ही बहुत कम है, ठीक है। मैं जब बात बोलने लगा था मुझे तभी फील हो गया था ये कंफ्यूज करेगा पॉइंट, इस वजह से मैं थोड़ा रुक गया। आपको प्लस वन वाली बात समझ आ गई फिलहाल के लिए। अब जीरो को समझते हैं क्या है। सिल्वर स्कोर जीरो क्या शो करता है? बेसिकली एक स्कोर का मतलब है कि ये अपने वालों को पसंद करता है, ठीक है। अगर ये माइनस वन हो तो क्या होगा, मुझे एक बात बताएं। माइनस वन होगा तो ये कहेगा नहीं भाई मेरे वालों में तुमने गलत डाल दिया मुझे, I have to go to the other direction, ठीक है। ये कहेगा कि मैं किसी दूसरे क्लस्टर के साथ मैच करता हूं, अदर क्लस्टर, और ये वहां पे चला जाएगा। अब जीरो आ गया है, अब तो कंफ्यूजन नहीं हो रही। जीरो आ गया, वो कहता भाई मेरा क्लस्टर ही नहीं है, या इतने ज्यादा क्लस्टर है मैं किसके पास जाऊं, सारे ही अच्छे हैं। वही बात आजम भाई, बिल्कुल यहाँ पे एग्जाम्पल बड़ी अच्छी आई है कि तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है। ये बेचारा बीच में फंस गया जीरो वाला। ये कहता है या तो इतने ज्यादा क्लस्टर हैं कि सारे ही पसंद है मुझे, मैंने इधर भी जाना, इधर भी जाना, इधर भी जाना, इधर भी जाना, तो उसका स्कोर जीरो हो गया है हर तरफ। फॉर एग्जाम्पल ये एक पॉइंट है, इसके इधर भी क्लस्टर है, इधर भी, ये कहता है मुझे ये भी पसंद है, ये भी पसंद है, तो माइनस वन और प्लस वन क्या कर देगा, ये जीरो हो गया, मतलब ये कि इसको दोनों पसंद है।
ठीक है। अब ये सेंटर में पड़ा है, अब ये एक और फिल्म डाल रहा है कि भाई यहाँ पे तो क्लस्टर ही कम है या बहुत ज्यादा है। सो इस वजह से सिलुएट स्कोर बड़ा मैटर करता है आपके क्लस्टर को चूज करने के लिए। नेगेटिव में जाएगा तो किसी और डायरेक्शन में जाएगा, पॉजिटिव में जाएगा तो उसी डायरेक्शन में जाएगा। वो क्लॉक वाली एग्जांपल याद रखें, जब भी आप याद रखेंगे पीसीए प्लॉट के अंदर भी ये होती है कि अगर आप इस डायरेक्शन में देख रहे हैं और ये आपका अपना क्लस्टर है तो आप कहेंगे कि ठीक है भाई आन दो, ये यहाँ पे आपका जीरो से ऑनवर्ड पॉजिटिव में जाएगा स्कोर। अगर आप किसी और क्लस्टर में जाना चाहते हैं ये नेगेटिव में। अगर आप किसी में नहीं जाते तो आप सेंटर में खड़े रहेंगे कि सारे ही अच्छे हैं। सो इसका मतलब क्लस्टर ही नहीं है इस बंदे का या बंदी का वहां पे, या इस पॉइंट का या पॉइंट ही का वहां पे। ठीक हो गया, ओके। इसकी इक्वेशन जो है ना वो basically mean intra cluster distance और मीन नियरेस्ट क्लस्टर डिस्टेंस की बेस पे बनती है। ठीक है, वो इक्वेशन आप देख लीजिएगा, अगर आप कहते हैं तो मैं लिख देता हूं। This is B minus A divided by max of A comma B. ठीक है, अब यहाँ पे मीन इंट्रा क्लस्टर जो है वो ए है, इंट्रा क्लस्टर, और ये वाला आपका नियरेस्ट क्लस्टर डिस्टेंस है, mean of near cluster distance, cluster distance. अच्छा मुझे एक बात बताएं, क्लस्टर डिस्टेंस से मुराद भला क्या है? कि distance from the point to the centroid of that cluster. ठीक है, और साइकिट लर्न के अंदर इसे सिल्वर्ट स्कोर ही बोला जाता है। तो बेसिकली अगर आपको सिल्वर्ट स्कोर का पता लग गया है और आपको इनर्शिया का पता लग गया है, मैं डिस्टेंस मीन की बात कर रहा हूँ, ठीक है, सैंपल का। अब यहाँ पे सिल्वर स्कोर और हमारे पास दो चीज आ गई है, इनर्शिया। इसके अलावा कौन सा मैट्रिक और हो सकता है?
गैप स्टैटिस्टिक आपने देखा है, और इस तरीके से और भी हैं जो आप देख सकते हैं। ये मैं दो यहाँ पे करवाने वाला हूँ, इसके बाद बाकी जो हैं, जाहिर बात है इंडेक्स तो काफ़ी ज़्यादा है, बेसिकली दो इसके मोर इंपॉर्टेंट है, अगर कोई आएगा तो फिर हम बार बार बाद में देख लेंगे। अभी जो अगली चीज़ हमने करनी है, लिमिटेशंस क्या है K-Means clustering की, उस पर बात करते हैं पहले कि K-Means clustering जब हम कर रहे हैं तो इसमें लिमिटेशंस क्या क्या हैं, आपको क्या लगता है क्या क्या हो सकती हैं, क्योंकि जाहिर बात है अभी हमने इतना कुछ देखा K-means के बारे में, तो हमने मसले मसाइल भी साथ में देख लिए कि K-means ये करता है, वो करता है, फलां करता है, फलां नहीं करता। अब हम इसको राइट डाउन करते हैं कि लिमिटेशंस क्या हैं, which is an important point to consider. पहला तो ये तेज तो बहुत है, फास्ट है, पहली बात तो मैं ये कर लेता हूँ, तो यहाँ पे मैं पॉजिटिव लिख देता हूँ, फास्ट है, एफिशिएंट है, सिंपल है, मतलब एक आम बंदा भी स्टार्ट से इसे समझ सकता है कि ये K-Means clustering है, ठीक है, सिंपल। ये तीन इसके मेजर पॉइंट तो हैं, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स हैं इसकी, ठीक है। पहली लिमिटेशन इसकी है जो मैं रेड कलर के अंदर अगर लिखना चाहूँ तो वो ज्यादा बेटर होगा, number of clusters find out करना बहुत मुश्किल है। मतलब आप फाइंड आउट कर सकते हैं, एडवांस नॉलेज इसके लिए चाहिए, लेकिन स्टिल ये चैलेंजिंग है, ठीक है। अगर एक नया बंदा आता है उसके लिए, उसको एल्बो मेथड नहीं समझ आएगा, उसको सिल्वर्ट मेथड नहीं समझ आएगा, वो इक्वेशंस में फंसा रहेगा। But based on different other things you can actually find out कि नंबर ऑफ क्लस्टर्स क्या है। इसकी लिमिटेशन है, अगर आप मुंह उठा के अभी दस लिख देंगे तो इट्स नॉट करेक्ट, ये अच्छे से काम नहीं करेगा। So you have to depend on number of clusters. Number two, आपका ये सेंसिटिव है आपके इनिशियल centroids को लेके, बहुत सेंसिटिव है, क्योंकि वहीं से तो काम स्टार्ट होना है। मिसाल इसकी मैं देता हूं, मैं दो क्लस्टर बनाता हूं ये वाले, अब ना तो इस क्लस्टर के ऊपर डेटा आया ना ही इसके ऊपर, एक इधर चला गया दूसरा इधर चला गया। I am just giving an example. इसका मतलब ये हुआ कि ये जो हमने स्टार्ट क्लस्टर किया था, इसकी वजह से आधा जो यहाँ पे डेटा था वो या तो लेफ्ट चला गया या राइट चला गया, ठीक है, मतलब खराब से डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। सो बिकॉज ऑफ दैट हमें स्टार्टिंग जो सेंट्रॉइड है, अगर हमें उसको फाइंड आउट करने का तरीका भी मिल जाए, या हम डिफरेंट मेथड्स के थ्रू, इटरेशन के थ्रू पहले से सेंट्रॉइड फाइंड आउट कर लें, फिर उसका डिस्टेंस बताते रहें कि इससे दस इधर दस उधर करके देखो, इससे पांच इधर पांच उधर करके देखो। So you can actually also adjust the final result of K mean clustering और उसको दोबारा से पहली इटरेशन में डाल के चेक कर सकते हैं। यानी कि इनिशियल स्टार्टिंग पॉइंट आप खुद से डिसाइड कर सकते हैं after running the algorithm for the first time. सही है, वो सेंसिटिव है इनिशियल सेंट्रॉइड को लेके, ठीक है। तो इसी वजह से कहते हैं कि K-means को मल्टीपल टाइम रन करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये सेंसिटिव है।
Sensitive to initial centroids. इसी वजह से इसको मल्टीपल टाइम रन करना पड़ता है, मल्टीपल रन्स, ठीक है। नंबर फोर, इसकी जो लिमिटेशन है, स्फेरिकल अजम्पशन है इसकी। जो अभी बात हम कर रहे थे ना सरकमफ्रेंस की, जब बात आई थी, K-means clustering के अंदर हर सेंट्रॉइड तसव्वुर करता है कि मेरे इर्द गिर्द एक स्फीयर बनेगा। स्फीयर का पता है ना क्या चीज होती है, कि आपके डेटा पॉइंट्स आ जाएंगे और वो एक शक्ल स्फीयर किस्म की इख्तियार कर लेंगे। इससे क्या होता है, आपका कभी-कभी तो ये चीज ट्रू साबित हो जाती है, बट नॉट एवरी टाइम, जिससे क्या होता है आपकी सेंसिटिविटी ऑफ दैट क्लस्टर वो डिस्टर्ब होती है, क्योंकि स्टार्ट में वो तसव्वुर कर रहा है कि सारे यहाँ पे आएंगे, मतलब ये कि सभी ऐसे इस तरीके से क्लस्टर बनाएंगे, लेकिन वो ऐसे नहीं आते, कभी इस तरीके से आ रहे हैं, कभी कोई और शेप बन रही है। आपको मैं दिखाता हूँ जब हम डायग्राम्स बनाएंगे तो क्लस्टर अपनी मर्जी से बन रहे होते हैं। इस वजह से आपके centroids वगैरह बड़ा मसला करते हैं। This means that it can perform poorly when dealing with non-spherical data, spherical data, ठीक है, elongated और irregular shape clusters। मतलब ये कि अगर क्लस्टर कोई ऐसा बन गया, क्लस्टर कोई ऐसा बन गया, तो इस वजह से जब K-means clustering हम परफॉर्म कर रहे होते हैं तो इस तरह के क्लस्टर्स जब बने तो आपका डेटा लिमिटेड आपको लिमिटेशन में ले जाएगा, यानी कि आपके आंसर्स अच्छे नहीं आएंगे, प्रेडिक्शन अच्छी नहीं होगी बेसिकली, ठीक है। नंबर पांच, आप सभी को पता है, बहुत अच्छे तरीके से आपको पता है, क्लस्टर अच्छे बनेंगे ही तब जब आपका डेटा स्केल्ड होगा, नॉइज फ्री होगा, मतलब कि आउटलायर से पाक होगा, ठीक है। मैं कलर्स लाइट चूज कर लेता हूं, यानी कि आउटलायर्स ना हो आपके डेटा में। दूसरा आपका पॉइंट है आपका डेटा स्केल्ड होना चाहिए। इसकी लिमिटेशन ही है ना, अगर डेटा स्केल नहीं होगा तो एक क्लस्टर एक पॉइंट के यहाँ पे बन रहा है, दूसरे पॉइंट का वो वहां पे बन रहा है, तो क्लस्टर में बड़ी डिस्टर्बेंस आ जाएगी, ठीक है। तो डेटा स्केल्ड होना ज्यादा जरूरी है। अब क्या K-means cluster बाइनरी डेटा के लिए अच्छा है या नहीं? नहीं अच्छा। रीजन क्या है? Not good for binary data. Reason क्या हो सकती है इसकी?
जो सेंट्रॉइड का कॉन्सेप्ट है ना, जो वो एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहा होता है और पॉइंट्स को अपनी तरफ खींचता है, सिल्वर स्कोर हो गया, इनर्शिया हो गया, तो आपके पास दो ही तो क्लासेस हैं, अगर उसमें भी गलती होगी तो फिर आपका तो एल्गोरिथम गया ना सारा, ठीक है। और ये हैंडल नहीं कर सकता सेंटर्स को। बाइनरी क्लासिफिकेशन के अंदर आपकी क्लासेस जो हैं वो मुश्किल से हैंडल होंगी, ठीक है। So this is why we don't take binary data classification into account. और स्टार्ट न्यूमेरिक से ही हम कर रहे हैं, हम न्यूमेरिक की बात कर रहे हैं कि न्यूमेरिक डेटा के बेस पे क्या हम बाइनरी क्लासिफिकेशन इसकी कर सकते हैं या नहीं, दैट्स आवर कॉन्सेप्ट। तो वो इस वजह से नहीं जरूरी क्योंकि इसके पास नंबर्स जो हैं हमारे पास डिफरेंट होते हैं। फिर आगे बात करते हैं जी, स्केलेबिलिटी की भी प्रॉब्लम होती है। आप मुझे बताएंगे क्यों? बड़ा एक आसान हल है इसका, आपको समझ भी आ गया होगा चार स्टेप में कहां पे स्केलेबिलिटी मसला करती है। मैं आपको एक रीजन बता देता हूं। आपके पास डेटा आ गया ना तो ये बहुत अच्छे तरीके से क्लस्टरिंग तो कर देगा, लेकिन जब डेटा बढ़ता जाएगा ना ये बहुत ज्यादा कंप्यूटेशन इसे करनी पड़ती है, based on the centroid calculation, based on the clustering calculation, आपके क्लस्टर को सेंट्राइज करना और सारे डेटा पॉइंट को हर वक्त अपने एल्गोरिथम में एक्टिव रखना। क्यों? क्योंकि मीन्स कैलकुलेट करने हैं ना। सो आप जस्ट इमेजिन करें आपका डेटा बढ़ता गया, सेंट्रॉइड यहाँ पे या दिल करे स्केल करने के बाद यहाँ पे पहुंचाओ, सेंट्रॉइड दिल करे छत फाड़ के दूसरी छत पे पहुंचाओ आपकी स्केलेबिलिटी के दौरान। तो इस वजह से इसको स्केलेबल नहीं है ये बेसिकली। अगर है भी तो इसी वजह से आपका K plus plus K means plus plus algorithm आया, जिसको हम देखेंगे बाद में। लेकिन अभी के लिए याद रखें कि स्केलेबिलिटी इसकी क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि ये कंप्यूटेशनली बहुत एक्सपेंसिव है, कंप्यूटेशनली एक्सपेंसिव है। And the second point is कि इसमें आपके पास बार बार कैलकुलेशन करनी पड़ेगी आपको, और ये कोई मसला नहीं है, काफी एल्गोरिथम करते हैं कैलकुलेशन बार बार, लेकिन ये सारे के सारे डेटा पॉइंट्स पे दोबारा दोबारा कैलकुलेशन करता है। ये नहीं होता कि कुछ को भूल जाए और बस चलने दे। So it calculates every data point. ठीक हो गया, तो स्केलेबिलिटी का प्रॉब्लम आ गया। अब एक और ऑप्शन है जो इसकी लिमिटेशन है, which is called global optima. Global optima क्या होता है, कभी किसी ने सुना हो? काफी सब्जेक्ट्स के अंदर ये टर्म यूज होती है।
चलें इसको मैं आप पे छोड़ता हूँ कि ग्लोबल ऑप्टिमा क्या होता है। जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा ताकि मुझे पता रहे और आवाम को भी पता रहे कि अब आप काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ग्लोबल ऑप्टिमा के ऊपर अच्छे तरीके से देखिएगा और क्यों ये ग्लोबल ऑप्टिमा इसकी एक लिमिटेशन है, ठीक है। समझ आ गई बात की। अब इसका बहुत बड़ा प्लस पॉइंट मैं एक ही लफ्ज में लिखने लगा हूं, आपको समझ आ जाएगी। अगर किसी को क्लस्टरिंग आती है ना और वो ईडीए में क्लस्टरिंग यूज कर रहा है तो वो एक स्टेज पार हो गई है उसकी। गेम गेमों में नहीं होती एक स्टेज पार, तो आप पहली स्टेज से एडवांस स्टेज पे आ गए। क्यों? क्योंकि K-Means clustering अगर ईडीए में आप यूज कर लें आपको पूरे डेटा का एक्सप्लोरेशन का रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। बाकी आपकी अपनी मर्जी है, जिसने चूज करना उसने करना है, जिसने नहीं करना नहीं करना। तो इसी के साथ ये वाला लेक्चर जो है मैं स्टॉप करता हूँ और यहाँ पे अपनी मैं रिकॉर्डिंग को भी रोकता हूँ।